नमस्कार दूस्तो दूस्तो आज हम बात करने वाले हैं नाभी में जेतून का तेल डालने के फाइदू के बारे में बात करेंगे दूस्तो नाभी पर तेल लगाना काफी फाइदे मंद होता हैं हमेशा रात को सोते समय नाभी में तेल लगाने की सला दी जाती हैं इस समय नाभी पर तेल लगाने से कब्ज से राहत मिलती है तवचा में निखा राता है नाभी में तेल डालने से पेट दर्द में भी आराम मिलता है लेकिन कई लोगों का सवाल होता है कि नाभी में कौन सा तेल डालना अधिक फायदे मंद होता है यह सर्दियों का मोसम चल र दालने से आपकी कई समस्याएं दूर होती हैं दोस्तो आए जानते हैं नावी में जेतून तेल डालने के फवायदू के बारे में नमबर एक पेट दर्द से मिले आराम दोस्तो नावी में तेल डालने से पेट के दर्द में आराम मिलता है नावी सरीर का मध्य बिंदू होता है ऐसे में नावी में तेल डालने से आपका पेट दर्द ठीक होता है इसके साथ ही इससे सरदी में ड्राइ स्कीन और लिप्स भी स ताउच्चा के लिए फायदिमन माना जाता है। रोज रात को नाभी पर तेल लगाने से ताउच्चा में निखा राता है। इसके साथ ये बालो इसकीन की ड्राइनेस को भी कम करता है। नाभी पर तेल लगाने से होटों का रूकापन भी दूर होता है। दोस्तो अगर आप हड्डियों जोडों में दर्द से परेशान रहते हैं तो इसके लिए रात में नाभी पर तेल लगा सकते हैं। नियमित रूप से नाभी पर जेतून का तेल लगाने से जोडों के दर्द से रहत मिलती हैं। दोस्तो आज कल के खान पान और लाइप स्टाइल की वज़े से अधीकतर लोग कबज की समस्थ से परेशान रहते हैं। अगर आपको भी कबजी बनी रहती हैं तो आप रात को नाभी पर तेल डाल सकते हैं। इसके अलावा नाभी पर जेतून का तेल लगाने से पीरियड्स के दर्द पीरियड्स क्रेम में भी आराम मिलता है। नाभी में जमागंद की मेल के कारण संकर्मन का खत्रा बना रहता है। ऐसे में अगर नाभी पर जेतून का तेल लगाया जाए तो इससे संकरमन से बचा जा सकता है रात को नाभी पर तेल लगाने से सरीर में रख परवा भी बहतर होता है नमबर पांच हर्दिय के लिए फायदे मंद दोस्तो हर्दिये रोग्यों के लिए नाभी में जेतून का तेल डालना फायदे मंद हो सकता है क्योंकि जेतून के तेल में एंटी इंफलैमेट्रिक गुण होते हैं जो हर्दिये स्वास्ते के लिए फायदे मंद होते हैं लेकिन अगर आपको हर्द्य रोग हैं तो डोक्टर की सलापर ही इस उपाय को अजमाएं। दोस्तो नियमित रूप से नाभी में जेतून का तेल डालने से नाभी में जमा गंदकी निकल जाती हैं। इससे गंदकी की वज़े से होने वाला संकर्मन भी ठीक होता है। दोस्तो आईए जानते हैं जेतून तेल का उपयोग के बारे में। नमबर एक जेतून के तेल का उपयोग आप खाने के रूप में कर सकते हैं। इसके अलावा सरीर की मालिस करने और होटो की मालिस करने के लिए भी जेतून का तेल फायदे मन दोता है। नमबर दो, जेतुन के तेल का इस्तमाल आप तवचा पर मालिस करके भी कर सकते हैं। इस तेल से तवचा की मालिस करने से कील मुहासो जुरीयों और ड्राइनेस दूर होती हैं। नमबर तीन जेतून के तेल से होटों की मालिस करने से होटों का फटना बंद होता हैं इससे होट मुलायम बनते हैं नमबर चार, जेतुन का तेल सेहत बालो और तवचा के लिए काफी फाइदे मन दोता है इसलिए आप इसे नाभी पर लगाने के साथ ही अपनी डाइट में भी सामिल कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जदध से जदध सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें